हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अतुल शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं मी पोर्टेबल Bluetooth स्पीकर के बारे में। ये एक सिक्सटीन वॉट स्पीकर है और आज मैं इसके बारे में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, इसके फीचर्स और ये किस प्राइस पॉइंट पे आता है और आप इसे डिस्काउंट में कैसे ले सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलो सबसे पहले हम इस स्पीकर को अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल एक अच्छी पैकेजिंग है और ये ऑलरेडी मैं यूज़ कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए कि ये कैसे आता है। मैंने दोबारा बॉक्स में डाला है। इसके साथ हमें एक ये मिलता है और ये प्रोटेक्शन इसकी मिलती है और ये कुछ इस टाइप की पैकेजिंग में आता है। ये प्लास्टिक के अंदर आता है ये, तो ये हम डाल देते हैं वापस और ये इसके लगा हुआ आता है। और ये जब बॉक्स आता है इसमें हमें एक मैनुअल मिलता है और एक USB type C to type A charging cord मिलती है। चार्जिंग कॉर्ड मैंने निकाली हुई है एक्चुअली और इसके अंदर एक बिल रखा हुआ है। तो बस इतना ही आता है बॉक्स के अंदर। इस इस स्पीकर के साथ हमको ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते कि और कुछ मिले हमें। तो बॉक्स को साइड में रखते हुए मैं आपको ये स्पीकर दिखाता हूँ। ये स्पीकर हमें मैश फैब्रिक के साथ मिलता है और ये काफ़ी अच्छी फिनिश है और ये इसके एजेस भी थोड़े राउंड है, तो ये काफ़ी कंफर्टेबल स्पीकर है और काफ़ी प्रीमियम फील होता है। इसके नीचे हमें दो ये रबड़ की स्ट्रिप मिलती है जिससे ये सरफेस पे अच्छे तरीके से बैठ जाता है और काफ़ी ग्रिपी भी लगता है, तो ये फिसलेगा भी नहीं अगर आप कहीं रखोगे तो। और इसके साथ हमें ये मिलती है, इससे आप इसको कहीं भी टांग सकते हो, होल्ड कर सकते हो। स्पीकर के हमें ये इसकी फ्रंट साइड है और इसके हमें राइट में एक ऑक्स का पोर्ट मिलता है और एक टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिलता है। ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता है और ये अगर हमें चार्ज करना हो ये स्पीकर तो ये कम से कम तीन से चार घंटे लेता है। और इसका बैटरी बैकअप मुझे मुझे तो डिसेंट लगा, ये मुझे चार पाँच घंटे दे देता है और मेरे यूसेज के हिसाब से अगर मैं चार्ज करता हूँ इसको एक बार तो ये पाँच छः दिन या ज़्यादा दिन चल ही जाता है, क्योंकि मैं ज़्यादा यूज़ भी नहीं करता। आपको अपनी नीड समझनी होगी कि आपको कैसा चाहिए। तो आते हैं इस स्पीकर के ऊपर दोबारा। इस स्पीकर के अंदर हमें इधर छः बटन मिलते हैं और ये काफ़ी अच्छी फिनिश के साथ मिलते हैं। स्पीकर को ऑन करने के लिए ये जो पावर बटन दिया गया है इसे हम लॉन्ग प्रेस करेंगे।
Power on. Bluetooth pairing.
अब
Bluetooth connected.
अभी पेयरिंग मोड में चला गया था खुद ही, लेकिन मेरे जैसे लैपटॉप का ब्लूटूथ अभी ऑन है तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो चुका है। अगर आप ये डिवाइस नया लेते हो और आपको कनेक्ट करना है तो आपको डायरेक्ट ब्लूटूथ सेटिंग में जाना है, वहाँ पे इसका नाम आ जाएगा Mi portable Bluetooth speaker 16 watt, तो आप इसको डायरेक्ट पेयर कर सकते हो। और इसके अंदर हमें एक इनबिल्ट माइक मिलता है जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मैंने ये काफ़ी बार यूज़ किया है, कॉलिंग के टाइम ये सामने वाले को अच्छी आवाज़ पहुंचाता है। और इस स्पीकर के अंदर हमें आई पी एक्स सेवन की रेटिंग मिलती है, तो आप इसे स्विमिंग पूल या बाथरूम वगैरह में भी यूज़ कर सकते हो, तो ये वहाँ पे भी कुछ कोई दिक्कत नहीं आएगी, ख़राब नहीं होगा। आई पी एक्स सेवन होने के कारण जो इसका ये जो पोर्ट का एरिया है, यहाँ पे जो हमें ये रबड़ का मिलता है, ये ये काफ़ी टाइट है। आई पी एक्स सेवन बनाने के लिए ये काफ़ी टाइट दिया गया है, जिसके कारण अगर आप इसको चार्ज करना चाहते हो उसके लिए खोलना पड़ता है, तो ये काफ़ी टाइट फील होता है। स्पीकर की जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और ये काफ़ी कंफर्टेबल स्पीकर है। आप इसे अपने डेली रूटीन में यूज़ कर सकते हो। इस स्पीकर में आपको ये जो बटन मिलते हैं इसके थ्रू आप ये टी डब्ल्यू एस के काम आता है, इसके थ्रू आप एक और सेम स्पीकर इसके साथ कनेक्ट कर सकते हो और स्टीरियो का मज़ा उठा सकते हो। तो ये स्टीरियो की तरह भी वर्क करता है। इसमें एक डेडिकेटेड ब्लूटूथ बटन दिया गया है और इसमें अगर आप इसका ये जो वॉल्यूम अप का और ये प्ले पॉज का जो बटन है आप इसको एक साथ प्रेस करते हो तो ये बेस बूस्टेड मोड में चला जाता है। मैं आपको करके दिखाता हूँ।
Deep bass.
अब ये डीप बेस मोड में चला गया है और जैसा कि मैंने देखा है कि ये डीप बेस और नॉर्मल में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है और ये डीप बेस में ज़्यादा बैटरी भी कंज्यूम करता है, तो मैं इसे नॉर्मल में ही कर देता हूँ।
Normal.
चलो अब इस स्पीकर का साउंड प्ले करके देखते हैं कि इसकी साउंड कैसी है। मैं आपको सुनाता हूँ। मैंने हाई वॉल्यूम कर दिया।
Deep bass. Normal. Deep bass. Normal.
इसके डीप बेस और नॉर्मल में बस इतना ही फ़र्क है कि डीप बेस में थोड़ी वॉल्यूम थोड़ी ज़्यादा लाउड फील होती है तो उसकी वजह से बेस भी थोड़ा ज़्यादा लाउड फील होता है। वो थोड़ा माइनर सा ही फ़र्क है, लेकिन आप हर टाइम तो फुल वॉल्यूम में सुनोगे नहीं। तो मैं रेकमेंड करूँगा कि आप इसे नॉर्मल मोड में रखो ताकि ये बैटरी भी कम कंज्यूम करे। हम अगर ये ऑलरेडी किसी डिवाइस से कनेक्ट है तो हम इसे डिस्कनेक्ट कैसे करें? अगर आप इसके ये जो डेडिकेटेड ब्लूटूथ बटन दिया गया है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये जो बटन दिया गया है, अगर हम इसे प्रेस करते हैं, सिंगल टाइम ही प्रेस करते हैं, तो ये उससे डिस्कनेक्ट हो जाएगा और आप किसी दूसरे डिवाइस से कनेक्ट कर सकते हो। और आपको इसका ब्लूटूथ अगर रीसेट करना हो तो इसी ब्लूटूथ बटन को आप अगर लॉन्ग प्रेस करोगे तो ये रीसेट हो जाएगा अगर आप इसको तीन से चार सेकंड लॉन्ग प्रेस करोगे तो। और मैं आपको एक इसका एक बहुत ही बढ़िया फीचर बताने वाला हूँ जो आपको किसी ने नहीं बताया होगा। अगर आपको इसकी बैटरी अगर जाननी है कि इसकी बैटरी कितनी है, बैटरी परसेंटेज कितनी है, हर ब्लूटूथ डिवाइस की जो आप अगर फ़ोन में या लैपटॉप में कनेक्ट कर रहे हो तो उसके अंदर दिखा देता है कि कितनी बैटरी है, लेकिन ये स्पीकर खुद बताता है कि इसके अंदर कितनी बैटरी है। बस आपको करना होगा कि इसका जो पावर बटन है उसको सिंगल टाइम प्रेस करना होगा और ये खुद ही बैटरी बताएगा। तो मैं करता हूँ।
Battery power about 60%.
तो अभी इसमें सिक्सटी परसेंट बैटरी है, जैसा कि आपने सुना। ये टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी इस टाइप में बैटरी परसेंटेज बताता है, तो ये काफ़ी एक्यूरेट होती है और ये काफ़ी अच्छी देर चल जाता है। इसका बेस मुझे काफ़ी अच्छा फील हुआ है इसके साइज़ के हिसाब से। ये एक सिक्सटीन वाट स्पीकर है, तो इसका बेस और जो साउंड की क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। अगर आप इसको हाई वॉल्यूम में भी अगर काफ़ी देर चलाते हो तो आवाज़ फटती नहीं है, डिस्टॉर्शन नहीं होता है उसमें। तो ये स्पीकर काफ़ी अच्छा स्पीकर है। और अब बात आती है इसकी प्राइसिंग की, तो ये स्पीकर आता है कितने का है। तो अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको इसकी प्राइसिंग पता ही होगी। ये अमेज़ोन पे और मी डॉट कॉम पे नॉर्मल डेज़ में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का मिल जाता है। अगर आप इसे सेल डेज़ में देखते हो तो ट्वेंटी टू हंड्रेड का मिलेगा आपको।
अगर आपको ये स्पीकर इससे भी कम में चाहिए तो आप एक काम कर सकते हैं जो मैंने किया था। आप सेल के टाइम पे मी डॉट कॉम से इसे परचेज़ करो और मी डॉट कॉम पे आपको काफ़ी बार जैसे दि, मैंने दिवाली टाइम दिवाली से पहले जो सेल आई थी उस पर परचेज़ किया था। तो मेरे पास मी के को टोकन पड़े थे मैंने टोकन से कूपन ख़रीद लिया था ढाई सौ रुपये का। उससे मुझे ये उन्नीस सौ पचास रुपये का पड़ा था खाली। तो ये उस प्राइस के हिसाब से तो काफ़ी अच्छा स्पीकर है। उस प्राइस रेंज में 16 वॉट स्पीकर इस क्वालिटी का आपको नहीं मिल सकता। और अगर मिलेगा तो इस फिनिश के साथ या I P x seven नहीं होगा वो। और बस इसकी मुझे एक ही डिसएडवांटेज लगी कि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता है। ये चार्जिंग में काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लेता है। तो ये गलत चीज़ है, ऐसा नहीं होना चाहिए अगर आप इतना परफेक्ट स्पीकर बना रहे हो। लेकिन अगर देखा जाए कि इस इस प्राइसिंग में कंपनी वाले हमें इतना कुछ ऑफ़र कर रहे हैं, इतनी अच्छी प्रीमियम फील के साथ ये स्पीकर आ रहा है तो हम इससे कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आपको ढाई हज़ार या दो हज़ार तक का या उससे नीचे स्पीकर चाहिए तो आप जो मैंने ऑफ़र लिया था, उस टाइप का ऑफ़र की तरफ़ आप भी जा सकते हैं। और अगर ढाई हज़ार तक का भी आपको स्पीकर मिलता है तो मैं तो आपको रेकमेंड करूँगा कि आप ये लो। और अगर आप वेट कर सको तो ये आप सेल टाइम में ही परचेज़ करो तो आपको ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगेगा ये स्पीकर। और इसके कंपटीशन में जितने भी स्पीकर हैं इस प्राइस रेंज में, उसमें सबसे बेटर फिनिश और बेटर साउंड क्वालिटी के साथ यही आता है। और भी स्पीकर हैं पोट्रॉनिक्स या बोट वगैरह के, उनकी अगर आप बिल्ड क्वालिटी देखो या इन हैंड फील देखो, वो आपको ज़्यादा प्रीमियम फील नहीं होगी, क्योंकि ये मैश फैब्रिक के साथ आता है तो ये ज़्यादा अच्छा फील होता है। तो मैं आपको ये स्पीकर रेकमेंड करता हूँ कि आप ये स्पीकर बिल्कुल ले सकते हो। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस वीडियो को शेयर कर दो। अगर आपको या आपके किसी दोस्त को ये स्पीकर चाहिए या इस प्राइस रेंज में कोई और स्पीकर देख रहा है तो आप ये वीडियो रेकमेंड करो उसको और उसको बोलो कि वो ये स्पीकर ज़रूर देखे, उसको ये स्पीकर पक्का पसंद आएगा। तो थैंक यू सो मच, इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। Bye bye.